नमस्कार and welcome to Civilsdaily Explainer. आज बात करेंगे Greater Tipraland की। What is this Greater Tipraland और क्या Tipraland और Greater Tipraland इन दोनों में कोई अंतर है? Tripura में ही दोनों डिमांड्स क्यों उठ रही हैं और क्यों एक Separate state की मांग हो रही है? क्या है, क्या होती है Autonomous District Council, क्या होता है Article 2 और कैसे इस demand को आगे देखा जा रहा है वहां के लोगों के द्वारा और भारत के अन्य राज्यों में। ये तमाम बातें करेंगे आज के एक्सप्लेनर में। मेरा नाम है अंजुम शर्मा और आप CivilsDaily इस समय देख रहे हैं। और आप जानते हैं Prelims के लेवल के हिसाब से अगर देखें तो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट, 6 शेड्यूल और Article 2 ये सब हो जाता है इंपॉर्टेंट। और मेंस के लेवल पे अगर आप अपना सिलेबस उठाएंगे तो उसमें regionalism, separate state demands etcetera etcetera इस तरह के टॉपिक्स आपको मिलते हैं, जहां पर आ, इन सबको आप अगर पढ़ते हैं तो आपको आंसर लिखने में ज्यादा सहूलियत हो सकती है। शुरुआत करते हैं CDyoutube rituals के बारे में। आप जानते ही हैं कि सुबह से लेकर शाम तक अलग-अलग प्रोग्राम्स चलते हैं, आप उन्हें देख रहे हैं। ऑडियो विजुअल के साथ शुरुआत होती है, ओपेड्स होते हैं, करंट अफेयर्स होते हैं, then ये एक्सप्लेनर होता है, then MCQs होते हैं और बीच-बीच में शॉर्ट्स जाते रहते हैं। आइए शुरुआत करते हैं, देखते हैं Greater Tipraland क्या है, न्यूज में क्यों है। Because कुछ ट्राइबल आउटफिट्स ने पिछले दिनों <clears throat> काफी वहां के पॉलिटिकल लीडर्स ने और बाकियों ने आ, आ, हाथ मिलाए हैं और कहा है कि हमें एक Separate state चाहिए जिसका नाम होगा Greater Tipraland, जो कि इंडिजिनस कम्युनिटी से बनी होगी वहां के रीजन्स की, यानी ऐसे ट्राइबल्स जो केवल वहीं मिलते हैं, उनके इंडिजीनियस पहचान होती है, स्वदेशी पहचान होती है, तो उन, उन, आ, उस पहचान को बचाए रखने के लिए एक Tipraland की मांग हो रही है। लेकिन अब वो Tipraland नहीं है, वो है Greater Tipraland. आप अगर ये देख पा रहे होंगे कि जो ग्रीन एरिया है ये सारा, ये हो गया आपका Tripura, ये हालांकि ये पूरा Tripura का मैप है, लेकिन ये जो ग्रीन एरिया है ये हो गया Tripura, और ये जो आप हल्का सा येलोइश देख रहे हैं ये सारा, ये हो गया आपका Tipraland. लेकिन ये Tipraland है, Greater Tipraland नहीं है। दोनों में क्या अंतर है मैं आपको अभी बताता हूँ। तो अभी आपने ये मैप देख लिया नॉर्थ ईस्ट इंडिया के Tripura राज्य का, और ये अगर आप इस पूरे ग्रीन पोर्शन को निकाल देंगे तो जो बचेगा वो बचेगा Tipraland. उसी की demand बार बार हो रही है। Now demand for Greater Tipraland. Protestants बोल रहे हैं कि हमें नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जितनी इंडिजिनस कम्युनिटीज हैं जो Tripura से संबंधित हैं उनके लिए ये हम demand कर रहे हैं, और Article 2 और आर्टिकल 3 का यूज करते हुए एक अलग से राज्य बनाया जाना चाहिए। ये एक ऐसी सिचुएशन है जहां पर पूरा का पूरा tribal Tripura tribal area autonomous district council ADC ADCs जो होती हैं वो क्या होती हैं हम आगे देखेंगे। Autonomous District Council यानी कि ऐसे ऐसे डिस्ट्रिक्ट जो कि स्वायत्त हैं अपने फैसले खुद लेने में।
तो Tripura ट्राइबल एरिया के लिए टी टी ए डी सीज बनाई गई हैं। तो ये जो टी टी ए डी डीज हैं इनको मिलाकर एक अलग से तो काउंसिल बनेगी ही बनेगी और उसको तो Tipraland बोलेंगे बोलेंगे, लेकिन Greater Tipraland में केवल Tripura ही शामिल नहीं होगा। Tripura से बाहर आसपास की स्टेट में जितने भी Tripura के कम्युनिटीज रह रही हैं, आदिवासी रह रहे हैं, ट्राइबल्स रह रहे हैं, इवन बांग्लादेश के आसपास में जो रह रहे हैं, उन सबको शामिल किया जाएगा। इसलिए उसको बोला जा रहा है कि ग्रेटर ट्रिपला Tipraland यानी बृहद Tipraland. अब तक केवल Tripura के ही रीजन को काट कर आप बना रहे थे तो बोल रहे थे कि वो Tipraland है, लेकिन जब ग्रेटर शब्द का इस्तेमाल होगा, जब बड़ा शब्द का इस्तेमाल होगा, तो एवरी ट्राइबल पर्सन Tripura का लिविंग इन इंडिजिनस एरिया और village outside the Tripura Tribal Autonomous District Council, even uh, in the states like Assam, Mizoram, etc., as well as those living in uh, Bandarban, Chittagong, um, Khagrachari and other bordering states of neighboring Bangladesh. ये तमाम लोग जब शामिल हो जाएंगे तो हो जाएगा वो Greater Tipraland. तो ये एक बहुत बृहद स्तर पर मांग हो रही है, बड़े स्तर के बड़े स्तर पर तमाम कम्युनिटीज को Tripura की एक जगह लाने की बात हो रही है और कह रहे हैं कि हम एक अलग राज्य की मांग करते हैं। अब Article 2 और आर्टिकल 3 क्या बोलता है? Article 2 बोलता है, क्योंकि वो Article 2 और 3 के तहत ही इसकी मांग कर रहे हैं, तो Article 2 कहता है कि Article 2 कोई भी नए नए राज्य के एडमिशन या एस्टेब्लिशमेंट की बात करता है। पार्लियामेंट लॉ के माध्यम से अपने यूनियन में एक नया स्टेट एस्टेब्लिश कर सकता है और उसके टर्म्स एंड कंडीशन जो भी वो सही समझता है उस स्टेट के उस स्टेट को शामिल कर सकता है। Article 3 बोलता है कि जो एग्जिस्टिंग स्टेट्स हैं उनका ऑल्टरेशन किया जाता है, किया जा सकता है या उन्हीं में से फॉर्मेशन किया जा सकता है नई स्टेट्स का, या उनकी बाउंड्रीज को ऑल्टरेशन किया, उनकी बाउंड्रीज का ऑल्टरेशन किया जा सकता है, तो ये या नाम बदला जा सकता है। तो ये Article 2 और 3 कहते हैं और इन्हीं के तहत Greater Tipraland की वहाँ के पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज और वहाँ की कम्युनिटीज मांग कर रही हैं। लेकिन ये मांग उठी क्यों? Why did this demand originate? तो सबसे पहली बात तो यह है कि एक एस एस एक्सेस स्टेट है, because Tripura kingdom रहा है माणिक्य डायनेस्टी का, माणिक्य साम्राज्य का एक पूरा साम्राज्य रहा है, उन्होंने रूल किया है माणिक्य डायनेस्टी ने लेट थर्टीन सेंचुरी से लेकर जब तक कि 1949 में instrument of accession Indian government के साथ साइन नहीं हो गया था, तब तक वो माणिक्य डायनेस्टी का एक हिस्सा रहा है, उन्होंने उस पर राज किया है। तो आप जानते हैं जब एक लंबे समय तक, आप सोचिए 13वीं सदी के अंत से लेकर और 20वीं शताब्दी तक कोई 7-8 सदी तक आपके ऊपर राज करे तो आपका उससे जुड़ाव होना एकदम लाजमी होता है, वो भी जब वो एरिया ट्राइबल हो तो और ज्यादा होता है। तो एक तो कारण ये है।
दूसरा, डेमोग्राफिक चेंजेस बहुत तेजी से हुए। वो चेंजेस इसलिए हुए कि जब ईस्टर्न पाकिस्तान, पहले का जो ईस्टर्न पाकिस्तान था, जब वो बदला और तो वहां पे डिस्प्लेसमेंट्स बहुत सारे हुए, लोग आए गए और उसकी वजह से वहां की डेमोग्राफी में काफी ज्यादा चेंजेस आए। इंडिजिनस कम्युनिटीज में एक एंग्जाइटी पैदा हुई उसकी वजह से, क्योंकि जब एक राज्य के डेमोग्राफिक चेंज होते हैं तो आप कहीं ना कहीं खुद को असुरक्षित महसूस करने लगते हैं और वो वहां पर दिखाई दिया। एग्जिस्टेंशियल थ्रेट, यानी आपकी जो पहचान है, आपके जो एग्जिस्टेंस है, आप आपका जो व्यक्तित्व है वो बचा रहेगा या नहीं बचा रहेगा, उसका भय, उसका डर लगना, एग्जिस्टेंशियल थ्रेट वो होता है कि ये आप रहेंगे या नहीं रहेंगे, क्योंकि 63.77% जो आबादी 1881 में थी ट्राइबल्स की Tripura में, वो 2011 में 31.80% रह गई, ऑलमोस्ट आधी आधी से भी कम। अगर आपकी आबादी आधी से कम हो जाए तो आप जहां मेजॉरिटी में होते हैं वहां आप माइनॉरिटी में आ जाते हैं, और जब माइनॉरिटी में आ जाते हैं तो थ्रेट होना लाजमी हो जाता है। आप सोचिए, अगर आप पूरे आ, आप अकेले ऐसे इंसान हैं, अगर आप बाहर जाते हैं जहां पर आप अकेले हैं और बाकी सब आपसे ज्यादा ताकतवर हैं, या बाकी जब सब आपसे आपसे संख्या में ज्यादा हैं और आप अकेले हैं, तो आपको वहां भय लगना लाजमी है, आपको डर लगना लाजमी है, थ्रेट लगना लाजमी है। Now next point is ethnic conflict. What is this ethnic conflict? In the ethnic मतलब आपकी जो नृजात, इसको हिंदी में नृजातीय पहचान बोलते हैं, यानी कि आपकी एथनिसिटी जो होती है उसकी बात है। तो इंटरवेनिंग डेकेड्स एथनिक कॉन्फ्लिक्ट वहां पर बहुत ज्यादा हुए, इंसर्जेंसी हुई, और 860 किलोमीटर की लंबी बाउंड्री बांग्लादेश के साथ है, तो एथनिसिटी का कॉन्फ्लिक्ट होना लाजमी है। आगे बढ़ते हैं। तो ये जो चार पॉइंट्स थे आपने देखा कि ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन यानी एक्सेस स्टेट, और मुझे ये वर्ड बोलने में प्रॉब्लम होती है इसलिए आप थोड़ा देखिएगा। तो एक्सेशन हुआ था तो वो वो, वो वाला राज्य है जिस जिसका एक्सेशन हुआ, देन डेमोग्राफिक चेंजेस हुए, देन एग्जिस्टेंशियल थ्रेट हुआ, देन एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स हुए। Now what has been done to the address uh, the grievances of this indigenous community? तो ये फॉर्म TTADC यानी Tripura tribal autonomous district council जो थी, ये सिक्स शेड्यूल के तहत डेवलपमेंट uh, इनका हो सके तो इंडिजिनस कम्युनिटी की शिकायतों को दूर करने के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए छठे अनुसूची, छठे शेड्यूल के तहत TTADC को फॉर्म किया गया था, ताकि उनके राइट्स, उनके कल्चरल हेरिटेज को सुरक्षित रखा जा सके, उनको सिक्योर रखा जा सके। TTADC में अपने लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव पावर्स होती हैं, यानी आप अपना कानून खुद बना सकते हैं, पार्लियामेंट का कानून आप पे तब तक लागू नहीं होगा, कुछ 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 संशोधनों के बाद ही वहां पर लागू हो सकता है, अन्यथा नहीं हो सकता है।
नाउ वो two third of the state का ज्योग्राफिकल एरिया अगर वो कवर कर रहा है आपका और आपके अलग से अपनी लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं तो आपका विकास हो सकता है। तो इसलिए ये एक शिकायत को दूर करने का तरीका था कि सिक्स्थ शेड्यूल में लेते आए। आपको मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि छठे शेड्यूल में, सिक्स शेड्यूल में कौन-कौन से स्टेट्स आते हैं संविधान के तहत, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत। चार स्टेट्स हैं, बड़ा आसान है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नाउ दिस Tripura ने जो है काफी ज्यादा टर्बुलेंट वायलेंस वहां पर देखे, बिकॉज uh, वहां पे जितने भी uh, अलग-अलग जो पार्टीज हैं, अलग-अलग जो इंस्टीट्यूशंस हैं या फिर अलग-अलग जो ग्रुप्स हैं, उनमें आपस में भी काफी ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट रहते हैं। लेकिन इधर कुछ समय से सब लोग Greater Tipraland की demand अब कर रहे हैं, बिकॉज उनको अपनी सॉवरेनिटी और अपनी एथनिसिटी और अपनी कम्युनिटी लाइंस की वजह से अब वो ये demand करने पे आगे आए हैं। अब बात कर लेते हैं कि जिस TTADC Tripura tribal autonomous district council की हम बात कर रहे हैं, तो Tripura ट्राइबल तो एक वर्ड हो गया, आप जानते हैं चूंकि Tripura से संबंधित है इसलिए वो वर्ड है। लेकिन what is this ADCs, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए Prelims और मेंस दोनों के लिहाज से, बिकॉज काफी चर्चा में रहता है। What are these ADCs और Autonomous District Council? डिस्ट्रिक्ट क्या होता है? एक जिला होता है, आप जानते हैं, काउंसिल परिषद होती है। ऑटोनोमस मतलब स्वायत्त। ऑटोनॉमी जब दी, दी जाती है किसी को तो उसको अपने फैसले खुद करने का अधिकार दिया जाता है। तो छठे शेड्यूल में चार राज्य आते हैं, आप आंसर आपको मिल गया होगा, लेकिन फिर भी आप याद कर लें इसको और मुझे बताएं। तो जो टेक्निकली डिफरेंट हैं शेड्यूल एरिया से, वो इसमें छठे शेड्यूल में डाले गए हैं। चार स्टेट्स हैं, असम मेघमित्र, असम मेघालय, मिजोरम और Tripura. तो most of these ADCs are located in north east India, ज्यादातर वहीं पर हैं। दस के आसपास एडी इस समय Autonomous District Council हैं, लेकिन उनमें से दो जो हैं वो लद्दाख में पड़ती हैं because administered at as an union territory. तो असम, मेघालय, मिजोरम, Tripura में तो है ही। तो एडीसी ऑटोनोमस काउंसिल बनाई गई। हर डिस्ट्रिक्ट में एक एक ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट है। गवर्नर ही मॉडिफाई करते हैं या डिवाइड करते हैं बाउंड्रीज एक नोटिफिकेशन के द्वारा और बोलते हैं कि ये ट्राइबल एरिया है। तो कौन करता है बाउंड्रीज को मॉडिफाई या डिवाइड ट्राइबल एरियाज की? ये करते हैं गवर्नर हर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट में। पार्लियामेंट का कोई भी एक्ट या स्टेट लेजिस्लेचर वहां पर अप्लाई नहीं होगा ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट पर, जैसे नाम से स्पष्ट है कि वो ऑटोनोमस है। और ऑटोनोमस रीजन पे अगर अप्लाई भी होगा तो कुछ मॉडिफिकेशन और एक्सेप्शन के साथ होगा, बिकॉज जो रूल आपके लिए हैं वो रूल, जो रूल शहर के लिए हैं वही रूल आदिवासियों के लिए नहीं हो सकते। दोनों के जीवन में पर्याप्त अंतर होता है, इस बात को आपको ध्यान रखना चाहिए। अगला, अब जैसे गवर्नर कर सकते हैं तो गवर्नर में by public notification he can or she can include any area, exclude any area, create a new autonomous district from that autonomous district, increase the area of autonomous district, Decrease the area, alter the name, define the boundaries and etcetera etcetera. Powers क्या दी हुई हैं Autonomous District Council को छठे शेड्यूल के तहत वो अपने लॉज बना सकती हैं, रूल्स और रेगुलेशंस बना सकते हैं, जैसे लैंड मैनेजमेंट है, फॉरेस्ट मैनेजमेंट है, वाटर रिसोर्सेज है, एग्रीकल्चर है, कल्टीवेशन है, ट्रेडिशनल चीफ का अपॉइंटमेंट कैसे करना है, हेडमैन का अपॉइंटमेंट कैसे करना है, inheritance of property, marriages, divorce, social custom, money lending, trading, यानी हर वो चीज़ जो आप एक व्यक्ति से जुड़ी हुई है उसका फैसला वो Autonomous District Council करेगी। कोई और पार्लियामेंट या कोई स्टेट लेजिस्लेचर इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि उनकी समस्याएं क्या हैं, एक जंगल की समस्याएं क्या-क्या हो सकती हैं, वहां पर रहने वाले लोगों की समस्याएं, आदिवासियों की क्या-क्या हो सकती हैं, इस बात का अंदाजा कोई और नहीं लगा सकता है। इसलिए नाउ जुडिशियल पावर क्या उनको दी हुई है, तो बिल्कुल दी हुई है, उनके अपने सोशल कस्टम्स होते हैं तो उसके लिहाज से वो उनको कोर्ट फॉर्म करने का अधिकार है अगर दोनों पार्टीज उस शेड्यूल्ड ट्राइब से जुड़ी हुई हैं। अगर दोनों में से कोई भी पार्टी शेड्यूल्ड ट्राइब से नहीं है तो वो वहां पर उसका फैसला नहीं होगा। अगर दोनों ही शेड्यूल्ड ट्राइब से जुड़ी हुई हैं तो उनका फैसला वहीं पर हो सकता है, वो कोर्ट फॉर्म कर सकते हैं, उसको इसकी पावर है। और मैक्सिमम सेंटेंस जो है पाँच साल से ज्यादा का नहीं दिया जा सकता, लेस देन फाइव इयर्स ही रहना चाहिए। टैक्सेशन रेवेन्यू बिल्कुल लिवाई कर सकते हैं टैक्सेस को, फीस को, टोल्स को, बिल्डिंग और लैंड्स पर, एनिमल्स पर, व्हीकल्स पर, बोट्स पर, entry of goods etcetera etcetera. तो ये सब देख लीजिएगा। Maintenance of schools and roads, general taxes लगा सकते हैं। तो ये सब बात थी Greater Tipraland के बारे में आ, कि क्यों और क्यों वहां पर इसकी demand हो रही है और इस demand और what is the difference between Tipraland and Greater Tipraland, और Autonomous District Councils क्या होती हैं, कौन उसको नोटिफाई करता है, आ, उसके एरिया को कौन इंक्लूड और एक्सक्लूड कर सकता है, क्या क्या पावर्स होती हैं, जुडिशियल होती हैं नहीं होती हैं, ये भी हमने देख लिया। और T T A D C, T T A D Cs को देख लिया हमने, चार पॉइंट्स देख लिए, demand क्यों ओरिजिनेट हुई, और साथ में हमने कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, Article 2, आर्टिकल 3 ये भी देख लिया, न्यूज में क्यों था ये भी देख लिया। तो ये थी पूरी जानकारी Greater Tipraland के बारे में। आपको ये programme कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना मत भूलिएगा। पढ़ते रहिए, खूब ख्याल रखिए, शुक्रिया।